सो है गाइस, तो आज से हम लोग एक नए एनिमे को शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है बनी गर्ल सेम्पाई। और अगर पूरा नाम इसका बताया जाए तो Rascal does not dream of bunny girl senpai. और अगर आप सोच रहे हैं कि भाई ये नाम है या फिर पूरा स्टोरी बता रहा है, तो मैं आपको बता दूं, अगर आप एनिमे को देखने के बाद इस नाम को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये नाम क्यों रखा गया है। तो मैं इसका जो और इसका जो जॉनरा है वो वो भी काफ़ी ज़्यादा कमाल का है, क्योंकि comedy, drama, romance, supernatural and school life. तो आप समझ ही सकते हैं स्कूल लाइफ पे बेस्ड है और काफ़ी ज़्यादा कमाल का होने वाला है और स्पेशली सुपर नेचुरल भी है। तो फिर बिना किसी देरी के एपिसोड को शुरू करते हैं। एपिसोड की शुरुआत में हमें एक लड़के को दिखाया जाता है जिससे कि एक लड़की बोलती है कि क्या हम लोग किस कर सकते हैं, जो सुनने के बाद वो लड़का सोचने लग जाता है कि ये लड़की हमेशा मुझे ये सब कह के चिढ़ाती रहती है। और हमें उस लड़की का हाफ फेस भी दिखाया जाता है, जबकि पूरा फेस दिखाया नहीं जाता। और तभी हमें एक लड़के को दिखा मतलब उसी लड़के को दिखाया जाता है जिसकी नींद खुल जाती है और फिर वो सोचने लग जाता है कि आखिर वो लड़की थी कौन। और उसके बाद वो अपने बिस्तर से उठ जाता है और हमें डेट बताया जाता है जो कि है 25 मई। और फिर वो अपनी एक डायरी को देखता है जहाँ पे लिखा हुआ था आगे जो कुछ भी लिखा है वो सब कुछ मतलब अनबिलीवेबल सा लगेगा, पर लेकिन वो सब कुछ सच्चाई है, तो फिर अंत तक पढ़ना, तुम्हें पढ़ना ही होगा। और फिर वो आगे पढ़ता है जहाँ पे लिखा था कि वो मेरी सेंपाई है, third year Minigahara high school, six May को जब मैं फुजिसावा लाइब्रेरी में गया था तब मैं एक वाइल्ड बनी गर्ल से मिला हूँ। और ये सब पढ़ने के बाद वो मतलब कि काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता है और हैरान भी होता है। और फिर वहाँ से सीन शिफ्ट हो जाता है और हमें पास्ट का सीन दिखाया जाता है सिक्स्थ मई का, जहाँ पे हमारा मेन कैरेक्टर लाइब्रेरी में आया होता है, पर लेकिन तभी उसको एक बनी गर्ल बनी गर्ल के कॉस्ट्यूम में एक लड़की दिखती है, जिसको देखने के बाद वो काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है। और हमें उस बनी गर्ल वाली लड़की को भी दिखाया जाता है जो कि मतलब लोगों का ध्यान अपनी तरफ करने का ट्राई करती है, पर लेकिन कोई उसको उस पर ध्यान भी नहीं दे रहा होता है और ना ही उसको कोई कुछ बोल रहा होता है। और यहाँ पे जो क्या होता है साकुता है वो काफ़ी ज़्यादा हैरान हो चुका होता है। और तभी वो बनी गर्ल साकुता के बगल में आती है और फिर उससे बोलने लग जाती है कि मैं काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज़ हूँ कि तुम अभी भी मुझे देख सकते हो। तो फिर साकुता हाँ बोलता है और उसके बाद जो बनी गर्ल होती है वो वहाँ से जाने लग जाती है। पर लेकिन तभी जो यहाँ पे साकुता होता है वो उसको रोकते हुए बोलने लग जाता है कि क्या तुम मे सेंपाई हो ना, क्यों मैंने सही कहा ना। और तभी ये सुनने के बाद जो यहाँ पे मतलब मे होती है वो बोलने लग जाती है तुम मेरा नाम जानते हो और मुझे सेंपाई कह रहे हो, इसका मतलब मतलब तुम मेरे ही हाई स्कूल से हो गए। और फिर जो यहाँ पे साकुता होता है वो अपना नाम बताता है और अपना क्लास बताता है जो कि होता है टू वन। और उसके बाद जो मे होती है वो बोल अपना नाम बताती है। और तभी जो यहाँ पे साकुता होता है वो बोलने लग जाता है कि मैं जानता हूँ कि आप एक सेलिब्रिटी हैं। और तभी जो मे होती है वो बोलने लग जाती है कि मैं चाहती हूँ कि तुमने आज जो भी देखा वो सब तुम भूल जाओ और यही नहीं तुम्हारा और मेरा कोई भी लेना देना नहीं है क्या, और चाहे कोई भी सरकमस्टेंस क्यों ना आ जाए। और फिर वो बोलती है कि अगर तुम्हें समझ आ गया तो फिर यस बोलो, पर लेकिन यहाँ पे जो सकुता होता है वो कुछ भी नहीं बोलता। और फिर जो मैं होती है वो वहाँ से चली जाती है। उसके बाद हमें सकुता को दिखाया जाता है जो कि मतलब सोया हुआ होता है और वो सोच रहा होता है कि मुझे समझ नहीं आ रहा आखिर उन्होंने ऐसा क्यों बोला। और तभी वो अपनी सिस्टर को बोलता है कि चलो उठ भी जाओ अब, अभी मॉर्निंग भी हो चुका है।
और यहाँ पे उस हमें दिखाया जाता है उसकी जो सिस्टर है वो उसको हग करके सो रही होती है और तभी पर लेकिन उस जो उसकी सिस्टर होती है वो उसको हग करने लग जाती है काफ़ी टाइट से और बोलती है कि ये अभी काफ़ी ज़्यादा सर्दी है और जो हाफ कायदे है वो तो आपकी फीलिंग से ही बनी है। और मैं आप सभी को बता देता हूँ जो कायदे है वो इस लड़की का ही नाम है, यानी कि इसके सिस्टर का, तो आप समझ ही सकते हैं यहाँ पे ब्रदर कॉम्प्लेक्स ज़्यादा चल रहा है। फिर जो सकुता होता है वो उसको अपनी सिस्टर को दूर करता है और बोलता है कि ये काफ़ी ज़्यादा एम्बेरसिंग है, तुम अपनी डिसेंट एज में पहुंच चुके हो जहाँ पे तुम्हें मेरे मतलब अपने ब्रदर के बिस्तर में नहीं आना चाहिए रात को। और उसके बाद यहाँ पे जो कायदे होती है वो बोलने लग जाती है क्या आप एक्साइटेड हो जाते हो जब आप उठते हो? तो फिर ये सुनने के बाद जो साकुदा होता है वो बोलने लग जाता है कि कैसी बातें कर रहे हो, कौन अपनी लिटिल सिस्टर को देखने के बाद एक्साइटेड हो जाएगा। और उसके बाद हमें साकुदा को दिखाया जाता है जो कि अपने फ्रेंड के साथ स्कूल जा रहा होता है। और फिर जो साकुदा होता है वो अपने फ्रेंड से पूछता है कि क्या तुम्हें बनी गर्ल्स पसंद है? तो फिर युमा बताता है कि हाँ उसको काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तो फिर साकुदा पूछता है कि तो क्या अगर तुम किसी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत बनी गर्ल से लाइब्रेरी में मिल गए तो फिर तुम क्या करोगे? तो फिर युमा बताता है कि वो पागल की तरह उसे घूरना चालू कर देगा। उसके बाद हमें साकुदा और युमा को दिखाया जाता है जो कि स्कूल में जा रहे होते हैं, पर तभी जो यहाँ पे साकुदा होता है उसकी नज़र मे सेंपाई पे चली जाती है। तो फिर वो युमा से पूछता है कि क्या तुम मे सेंपाई को देख पा रहे हो? तो फिर युमा बताता है कि हाँ वो एकदम क्लियरली उसको देख पा रहा है। और फिर युमा बताने लगता है कि वो एक सेलिब्रिटी है, फिर भी वो मतलब स्कूल को काफ़ी ज़्यादा अच्छे से अटेंड करती है, वो कभी भी एबसेंट नहीं होती और हमेशा रेगुलरली अटेंड मतलब अटेंड करती है। ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बात है और मुझे काफ़ी ज़्यादा खुशी हो रही है कि तुम शोको के अलावा दूसरी लड़कियों पे भी ध्यान दे रहे हो। तो फिर ये सुनने के बाद साकुता बोलने लग जाता है कि ऐसी कोई भी बात नहीं है, मैंने उनको हमेशा अकेला ही देखा है स्कूल में, वो किसी और के साथ रहती भी नहीं है और इसीलिए मैं थोड़ा क्यूरियस था। पर तभी वहाँ पे युमा की गर्लफ्रेंड कामिसातो आ जाती है और फिर वो जो युमा होता है वो कामिसातो के साथ जाने लग जाता है और जो कामिसातो होती है वो साकुता को बड़े गुस्से में देखती है। और उसके बाद वहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हमें साकुता को अपने क्लासरूम में दिखाया जाता है जहाँ पे वो सोच रहा होता है कि मैंने अपने सेंसे से सुना था, मतलब एक अपने टीम के एक सेंसे से सुना था कि जो यहाँ पे मे है वो मतलब फर्स्ट टर्म के बीच में आई थी, फर्स्ट ईयर के मिडल ऑफ the year में आई थी और वो स्टार्टिंग से नहीं पढ़ रही है। तो मेरा ये गेस है कि सभी लोगों ने अपने ग्रुप्स बना लिए हैं और सभी लोग यही प्रेटेंड कर रहे हैं कि वो उसको जानते भी नहीं है और ना ही उस पर कुछ इंटरेस्टेड हैं। और मुझे भी यही लगता है इसी की वजह से जो मैं है वो भी मतलब दूसरों की तरह ही एक्ट कर रही है और मतलब कुछ भी स्टेप आगे नहीं ले रही है और लोग उसके मतलब पीछे पीठ पीछे ही बातें करे जा रहे हैं और उसको ऐसा सबको ऐसा लगता है कि वो बस अपना शो ऑफ कर रही है क्योंकि वो काफ़ी बड़ी एक्टर है। और उसके बाद हमें लंच ब्रेक का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे साकुता लंच कर रहा होता है, पर तभी वहाँ पे कामिसातो आ जाती है और वो मतलब डायरेक्ट बोलने लग जाती है कि मैं ये चाहती हूँ कि तुम युमा से और बात मत करो कभी भी। तो फिर साकुता बोलने लग जाता है कि मुझे नहीं लगता कि मैंने तुम्हारे और युमा के बीच में जो रिलेशन है उसमें कोई भी टांग अड़ाई है या फिर कुछ भी किया है। तो फिर कामिसातो बोलने लग जाती है मेरा मतलब उससे नहीं है, यहाँ पे जितने भी लोग हैं सभी लोग तुम्हारे हॉस्पिटल वाले इंसिडेंट के बारे में जानते हैं, तो फिर अगर तुम युमा के साथ रहोगे तो फिर उसकी जो पॉपुलैरिटी है वो कम हो जाएगी और मतलब काफ़ी ज़्यादा ख़राब लगेगा मुझे और मैं उसके लिए काफ़ी ज़्यादा सॉरी फील कर रही हूँ। और ये सब सुनने के बाद जो यहाँ पे साकुता होता है वो बोलने लग जाता है कि मुझे लगता है कि तुम बस इस चीज़ से डर रही हो कि तुम्हारी जो पॉपुलैरिटी है वो कम ना हो जाए कहीं। तो फिर ये सुनने के बाद जो कमीना सतो होती है वो बोलने लग जाती है कि क्या तुम मुझसे फ़ाइट करना चाहते हो? तो फिर जो यहाँ पे साकुता होता है वो बोलने लग जाता है कि हाँ मैंने तुम्हारा जो चैलेंज है वो एक्सेप्ट कर लिया। पर लेकिन तभी वो बोलता है कि तुम इतनी ज़्यादा इरिटेट क्यों हो, क्या तुम अपने पीरियड्स में हो? ये सुनने के बाद यहाँ पे जो कमीना सातो होती है वो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाती है और मतलब वो उसको बोलने लग जाती है कि तुम्हें तो मर जाना चाहिए इडियट कह के, तुम मर क्यों नहीं जाते। और फिर वो वहाँ से चली जाती है उसको गालियाँ देते हुए। और यहाँ पे जो साकुता होता है वो तो कुछ भी नहीं रिएक्ट करता। और फिर वो सोचने लग जाता है कि इन the end सभी लोग यही बोलते हैं कि मैं काफ़ी ज़्यादा बोर हो चुका हूँ, क्या कोई इंटरेस्टिंग सी चीज़ नहीं है करने के लिए। पर लेकिन सच्चाई ये है कि वो सभी लोग ये चाहते हैं कि जो चीज़ें चल रही हैं वो कभी चेंज ना हो, हमेशा जैसा सब कुछ चल रहा है वैसे ही चलते रहे। और फिर वहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हमें साकुता को रेलवे स्टेशन में दिखाया जाता है जहाँ पे वो अपने सामने मे को देखता है। और तभी जो मे के पीछे कुछ लोग होते हैं वो उसकी फ़ोटो खींच रहे होते हैं। तो फिर साकुता क्या करता है, उनके बीच में आ जाता है और फिर बोलता है कि मैं भी एक ह्यूमन हूँ, क्यों ना तुम भी मेरे फ़ोटो खींचना चालू कर दो। तो फिर ये सुनने के बाद वो लोग मतलब गुस्से में आ जाते हैं और फिर वहाँ से चले जाते हैं। और यहाँ पे जो साकुता होता है वो मे के बगल में जाके खड़े हो जाता है और यहाँ पे जो मे है वो साकुता को शुक्रिया बोलती है। तो फिर ये सुनने के बाद साकुता काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है।
तो फिर मैं बोलने लग जाती है कि तुमने सोचा था कि मैं गुस्सा हो जाऊंगी और तुम्हें अपना काम करने के लिए बोलूँगी। तो फिर जो साकुता होता है वो बोलता है कि हाँ तुमने सही बोला। और फिर जो यहाँ पे मैं होती है वो बोलती है कि चलो ठीक है, तो अब क्या कर सकते हैं।
तभी जो मैं है उसके फ़ोन में उसके मैनेजर का कॉल आने लग जाता है, पर लेकिन वो पिक नहीं कर रही होती है।
तो फिर साकुता है वो बोलता है कि क्या तुम उसको पिक नहीं करने वाली। तो फिर मैं बताती है कि मैं जानती हूँ कि वो वुमेन क्या करना, मतलब मेरे से क्या बोलना चाहती है और इसलिए मेरे को रहने दो, और वैसे भी ट्रेन आ चुका है। और उसके बाद वो लोग ट्रेन में चढ़ जाते हैं जहाँ पे जो वो लोग बैठे थे। तभी जो साकुता है वो बोलने लग जाता है मैं पिछले दिन की बात करना चाहता हूँ। और तभी मैं बोलने लग जाती है मैंने तुमसे बोला था ना कि तुम उसके बाद में भूल जाओ। तो फिर जो साकुता है वो बताता है कि वो इतना ज़्यादा एरोटिक था कि मतलब वो अपने माइंड से चाह के भी उसको नहीं भुला सकता। और ये सुनने के बाद जो मैं है वो उसको बोलने लग जाती है अब ये मत बोलना कि तुमने कल कुछ वियर्ड हरकतें की थी मेरे बारे में सोच के। और तो ये सुनने के बाद वहाँ पे सभी लोग उसको देखने लग जाते हैं। तो तभी मैं बोलने लग जाती है कि मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर तुमने की भी होगी तो।
फिर जो मैं है वो साकुता से बोलती है कि उसको उसके रूमर्स के बारे में पता चला है कि कैसे उसने वायलेंस की वजह से अपने तीन क्लासमेट्स को हॉस्पिटल में पहुंचा दिया था। और फिर जो यहाँ पे साकुता होता है वो बोलता है कि मुझे काफ़ी ज़्यादा खुशी है कि तुम मेरे बारे में इंटरेस्ट रख रही हो और मेरे बारे में पता कर रही हो। और फिर जो यहाँ पे
मैं होती है वो बोलती है कि ये मतलब काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है कि किसी भी इंसान के बारे में इतनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन मतलब ओपनली मिल रही है इंटरनेट में वो भी। तो फिर साकुता बोलता है कि मुझे भी नहीं पता था कि मेरे बारे में इतना कुछ लिखा है। तो फिर यहाँ पे मैं पूछती है कि क्या तुम्हारे पास मतलब फ़ोन नहीं है, स्मार्टफोन? तो फिर साकुता बताता है कि वो काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो गया था, जिस वजह से उसने अपना जो स्मार्टफोन है वो मतलब समुद्र में फेंक दिया। और यहाँ पे ये सुनने के बाद मैं बता बोलती है कि तुम्हें जो अपना कचरा है वो समुद्र में ऐसा नहीं फेंकना चाहिए, डस्टबिन में फेंकना चाहिए। उसके बाद जो मैं है वो बोलती है कि मुझे लगता है कि तुम्हारे पास कोई दोस्त भी नहीं होंगे। तो फिर यहाँ पे साकुता बताता है कि उसके पास दो दोस्त हैं और वही उसके लिए काफ़ी हैं और यहाँ पे उनसे दोस्ती तोड़ना नहीं चाहता। और वैसे में तुम मेरे हॉस्पिटल वाले इंसिडेंट के बारे में क्या सोचती हो? तो फिर मैं बताती है कि मुझे लगता है कि अगर तुम उस हॉस्पिटल वाले इंसिडेंट में रहते तो फिर मुझे नहीं लगता कि तुम ऐसे इतने आराम से स्कूल जा रहे होते और खुले में घूम रहे होते। और फिर जो यहाँ पे साकुता होता है वो बोलता है कि एक जो रूमर्स होते हैं वो एकदम एक एटमॉस्फेयर की तरह है और मेरे आसपास एक ऐसा एटमॉस्फेयर फैल चुका है जहाँ पे सभी लोग मेरे को बुरा आदमी समझ रहे हैं।
और अगर मैं इनसे फाइट करता हूँ तो मेरे से बड़ा बेवकूफ़ और कोई नहीं होगा। तो फिर मैं बोलने लग जाती है, तो फिर तुम जो मिसअंडरस्टैंडिंग है जैसा चल रहा है वैसा ही चलने दोगे और बिना फाइट करे गिव अप कर दोगे। और उसके बाद वो ये बोलते ही जो मैं है उसकी नज़र एक एडवर्टाइजमेंट में चली जाती है और उसको देखने के बाद वो उदास हो जाती है। और फिर जो साकुता होता है साकुता होता है वो बोल देख ये देख के बोलने लग जाता है कि सेंपाई अब आपकी टर्न है, आप पिछले दिन लाइब्रेरी में क्या कर रही थी उन कपड़ों को पहनने के बाद? तो फिर जो मैं है वो बताने लग जाती है कि वो सब जब छः साल की थी तब से उन्होंने मतलब एक्टिंग शुरू की थी और मतलब काफ़ी ज़्यादा फेमस भी हो गई थी, काफ़ी सारे एड्स और कमर्शियल में उनकी फ़ोटो भी आती थी। मैं हमेशा पब्लिक की आइज़ में ही रहती थी। और ये सुनने के बाद जो यहाँ पे साकुता होता है वो भी बताता है कि उसने ऐसा एक भी दिन नहीं था जिस दिन मतलब उनको एडवर्टाइजमेंट में देखा ना हो। और फिर जो मैं होती है वो बताती है कि मैं हमेशा ये सोचती थी कि ये काफ़ी ज़्यादा मतलब कमाल का है, शुरुआत में हमेशा यही सोचती थी, पर लेकिन जैसे जैसे टाइम बीता मुझे ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेसफुल लगने लगा। और मैंने तो कई बार ये भी सोचा है कि काश मेरे को कोई देख ना पाता और मैं एक ऐसे वर्ल्ड में चली जाऊँ जहाँ पे मतलब लोग मुझे पहचाने ही ना एकदम। और यही नहीं, जब भी लोग मेरे को देखते थे और नोटिस करते थे वो हमेशा यही बोलते थे वो रही, वो है साकुराजिमा में और वहाँ पे वही है। और मैं जब भी कहीं पे भी जाती थी हमेशा लोग मेरे को ऐसे ही ये मतलब बोलने लग पॉइंट आउट करने लग जाते थे। और लेकिन जब मेरे को पता चला कि लोग मेरे को देख नहीं पा रहे, तब मैंने मतलब कम से कम मेरे को चार से पाँच दिन लग गए थे कि मुझे ये पता चला कि लोग मेरे को देख नहीं पा रहे। और जब मुझे ये पता चला तब मैं उस टाइम एक्वेरियम में थी और वहाँ पे तभी मेरे को कोई भी देख नहीं पा रहा था। मैं लोग मेरे को एकदम इग्नोर कर रहे थे, जो कि मेरे को काफ़ी कुछ समझ नहीं आ रहा था शुरुआत में। फिर मैं जब बीच में गई थी वहाँ पे भी को किसी ने भी मेरे से बात नहीं की और यही नहीं किसी ने मेरे को मतलब ये भी नहीं बोला कि वही मैं साकुराजिमा है। और ऐसे ही सभी लोग मेरे को लगा तब कि सभी लोग एंजॉय कर रहे थे अपना व्यू और फिश की वजह से। और उसके बाद जब मैं अपने घर जाने वाली थी तब मैं एक कैफ़े में गई और वहाँ पे जो मतलब कैफ़े का ओनर था वो भी मेरे को एकदम
देख ही नहीं पा रहा था, ना ही मेरी आवाज़ को सुन पा रहा था, जबकि वो दूसरे मतलब कस्टमर को देख भी पा रहा था और सुन भी पा रहा था। और ये सुनने के बाद जो साकुता होता है वो बोलने लग जाता है, अच्छा इसीलिए आपने पिछले दिन वो बनी गर्ल का ड्रेस पहना था और लाइब्रेरी में ऐसे घूम रहे थे कि ताकि कोई आपको नोटिस करे। तो फिर मैं बताती है कि हाँ, और अगर मतलब लोग मेरे को नोटिस करेंगे तो वो पक्का मेरे को घूरेंगे, इसलिए मैंने वो ड्रेस पहना था। तो फिर यहाँ पे साकुता बोलने लग जाता है कि क्या आप आज भी वो पहन के घूमेगी? तो फिर मैं बताती है कि हाँ, पर लेकिन मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे साथ मतलब ना आओ क्योंकि तुम मेरे को बस परेशान करोगे। और यहाँ पे वो फिर ब्रेड खरीदने जाती है मैं, पर लेकिन यहाँ पे शॉपकीपर उस पर मतलब ध्यान ही नहीं दे रहा था, उसकी ना ही बात सुन पा रहा था ना ही उसको देख पा रहा था। और ये देखने के बाद जो यहाँ पे साकुता होता है वो उसके लिए एक ब्रेड खरीद देता है। और यहाँ पे फिर मतलब साकुता जाते जाते टाइम जो मैं होती है वो साकुता से बोलने लग जाती है कि तुम्हें ये सब मेरी जो स्टोरी है वो सुनने के बाद मतलब काफ़ी ज़्यादा वियर्ड लग रहा होगा ना। तो फिर जो साकुता होता है वो बोलने लग जाता है, न मेरे को पता है कि इन स्टोरीज़ को क्या बोला जाता है, एडोलेसेंस सिंड्रोम। क्यों मैंने सही कहा ना?
जो सुन के मैं थोड़ी सी हैरान होती है। और फिर जो साकुता होता है वो बताने लग जाता है दूसरे पीपल्स के थॉट्स को हेयर कर पाना, मतलब सुन पाना, और यहाँ तक कि किसी के फ्यूचर को देख पाना, और यहाँ तक कि किसी भी मतलब पर्सन के मतलब बॉडी से स्वाइप हो जाना, इन सभी चीज़ मतलब नेचर के रूमर्स को एक बंदे ने नाम दे दिया है जो कि एडोलेसेंस सिंड्रोम। और मतलब फिर यहाँ पे जो साकुता है वो एक घर के सामने आके खड़ा हो जाता है। तो फिर मैं पूछती है कि आखिर ये क्या है, तो फिर साकुता बताता है ये मेरा अपार्टमेंट है। और मतलब फिर जो साकुता है वो बताने लग जाता है कि मैं तुम्हारे साथ कोई भी मतलब वियर्ड हरकतें नहीं करूँगा, मुझे बस तुम्हें कुछ दिखाना है ताकि अगर इन फ्यूचर मैं तुमसे मतलब कभी भी बोलूँ कि I believe you तो फिर तुम्हें सही में यकीन रहे कि मैं तुम पे बिलीव करता हूँ। और फिर वो लोग अपार्टमेंट के अंदर आ जाते हैं, जहाँ पे मतलब साकुता के रूम में आने के बाद जो साकुता है वो अपने टी शर्ट को खोलने लग जाता है, जो देख के यहाँ पे मैं उससे बोलने लग जाती है कि तुम तो एक परवर्ट हो और ठरकी हो। पर लेकिन जो यहाँ पे साकुता होता है वो अपनी टी शर्ट को खोल लेता है और यहाँ पे फिर उससे बोलता है कि मैं तुमसे कुछ भी नहीं करना चाहता, आ, मैं बस तुम्हें ये दिखाना चाहता हूँ। और यहाँ पे उसका जो चेस्ट होता है उसमें एक बड़े से पंजे का निशान होता है। और यहाँ पे जो मैं होती है वो उससे पूछने लग जाती है कि क्या आ, क्या ये तुमने मेकअप किया है और क्या ये रियल है। तो फिर साकुता बोलने लग जाता है कि क्या तुम्हें मैं उन इडियट्स की तरह दिखता हूँ जो कि स्पेशल मेकअप करके रखेंगे। और फिर जो मैं होती है वो पूछती है कि क्या मैं उनको टच कर सकती हूँ, तो फिर जो साकुता होता है वो हाँ बोलता है। और फिर जैसी जो मैं है उनको टच करती है उन चोट के निशानों को, जो साकुता होता है वो अजीब सी आवाज़ें निकालना चालू कर देता है। और यहाँ पे वो बोलता है कि ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा महसूस हो रहा है जैसे ही तुम टच कर रही हो। तो फिर मैं उसको क्या करती है, पिंच करने लगती है और फिर पूछती है कि क्या अभी भी काफ़ी अच्छा फील हो रहा है। और यहाँ पे वो मतलब उनको रुकने के लिए बोलता है। और फिर जो मैं होती है वो क्या करती है, उससे पूछती है कि आखिर ये चोट मतलब लगी कैसे। तो फिर जो साकुता होता है वो मतलब क्या करता है, बोलता है कि मैं बिल्कुल भी श्योर नहीं हूँ कि ये कैसे लगा। उसके बाद जो साकुता होता है वो अपने मतलब डेस्क से एक इमेज को एक फ़ोटो को निकालता है और फिर बोलता है कि ये मेरी बहन कायदे है, इसको किसी ने मारा नहीं है जिसकी वजह से इसको इतनी चोट लगी है, इसको बस इंटरनेट में किसी ने बुली किया था। और मतलब उन चोटों को देखने के बाद यहाँ पे जो मैं होती है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब हैरान हो जाती है क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा भयंकर चोटें थी। और फिर वो बोलने लग जाती है कि मुझे कुछ समझ नहीं आया कि तुम क्या बोलना चाहते हो। और फिर जो साकुता होता है वो बताने लग जाता है कि जो गर्ल्स की क्लास में लीडर थी उसने, वो मेरी बहन को काफ़ी ज़्यादा हेट करने लगी थी और उसने क्या किया, सभी से बोला कि वो मतलब उसको गंदे मैसेजेस करे। और एक दिन उसको मेरी बहन को अपने फ़ोन में काफ़ी ज़्यादा गंदे गंदे मैसेजेस आने लगे, जिस वजह से वो जब एक दिन अपने घर आई उसको मतलब काफ़ी अचानक से उसकी जो बॉडी है उसमें कट्स आने लग गए। और मतलब हमें पास्ट का सीन भी दिखाया जाता है थोड़ा बहुत, जो सुनने के बाद फिर जो यहाँ पे साकुता बताता है कि और उसी टाइम से मैं एडोलेसेंस सिंड्रोम में बिलीव करने लगा कि वो सही में एग्जिस्ट करता है। और यहाँ पे तो मैं पूछने लग जाती है कि यहाँ पे तुम्हारी जो चोट है उसका, उसके पीछे क्या है। तो फिर साकुता बताता है कि उसको नहीं पता कि ये कैसे और कब मतलब क्यों लगा। और जब वो एक दिन सुबह उठा तो उसने देखा अपने आप को कि पूरा वो ब्लड में कवर है और मतलब वो हॉस्पिटलाइज होना पड़ा उसको। तो फिर मैं पूछने लग जाती है कि क्या बस मतलब यही सच्चाई है उस हॉस्पिटल वाले इंसिडेंट के पीछे। तो और तभी वहाँ पे जो कादे होती है वो आ जाती है और वो पूछने लग जाती है कि क्या आप एक प्रोफेशनल को लेकर आए हैं अपने घर में, तो आपको पहले से बता के रखना चाहिए था। और ये सब सुनने के बाद यहाँ पे साकुता बनाने लग जाता है कि तुम्हें बस मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह ये मेरे क्लास स्कूल में एक मेरी सीनियर है। और मतलब उसकी जो बहन होती है वो काफ़ी ज़्यादा घबराई हुई होती है और काफ़ी ज़्यादा शाई टाइप की होती है। और उसके बाद वो जो कादे होती है वो अपने आप को इंट्रोड्यूस करती है और जैसी जो मैं है वो अपने आप को भी इंट्रोड्यूस करती है और उसको देखने के बाद जो यहाँ पे कादे है वो वहाँ से भाग जाती है। तो फिर जो यहाँ पे साकुता होता है वो बताता है कि मेरी बहन जो है वो काफ़ी ज़्यादा शाय है और वो स्ट्रेंजर्स से बात करने में काफ़ी ज़्यादा डरती है। और अभी के टाइम में वो घर से बाहर भी निकलती और ना ही वो कभी स्कूल जाती है और वो उसको घर में ही रहना ज़्यादा पसंद है। और यहाँ तक कि वो टीवी भी काफ़ी ज़्यादा कम देखती है और इसी की वजह से मैंने जो अपना सेलफ़ोन है उसको भी मतलब समुद्र में फेंक दिया था। और यार उसके बाद यहाँ पे जो साकुता होता है वो बताने लग जाता है कि मुझे लगता है कि तुम्हें भी अपना जो करियर है उसको वापस से स्टार्ट कर देना चाहिए और वापस से मूवीज़ और एडवर्टीज़मेंट में काम कर देना, काम करना शुरू करना चाहिए, क्योंकि तुम्हें वो ज़्यादा पसंद है तो फिर तुम्हें वही करना चाहिए जो तुम्हें पसंद होना चाहिए। तो फिर ये सुनने के बाद जो मैं होती है वो बोलने लग जाती है कि तुम आखिर उस बारे में बात क्यों कर रहे हो, और वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वो वहाँ से जाने लग जाती है। तो फिर ये देखने के बाद यहाँ पे साकुता बोलने लग जाता है बाथरूम उस साइड है। तो फिर यहाँ पे मैं बोलती है कि मैं अभी घर जा रही हूँ और वो जब घर जाने वाली होती है तभी साकुता बोलने लग जाता है तुम्हारा जो बनी ड्रेस है वो तो रह गया। तो फिर मैं उसको बोलती है कि ये तुम ही रखो और वो वहाँ से चली जाती है। तो आप खुद ही गेस कर लो कि यहाँ पे साकुता क्या करना चाहेगा बनी ड्रेस का। और अगर आपको कुछ गेस करते हो तो प्लीज़ मेरे को यार कमेंट्स में बता देना, मुझे जानने की बहुत इच्छा है। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है यहाँ पे जो मतलब साकुता होता है वो अपने स्कूल में था होता है और वहाँ पे वो बोल रहा होता है कि उस दिन से जो यहाँ पे मैं है वो स्कूल में नहीं आ रही है। और वो अपने जो मतलब पीसी होता है उसमें वो सर्च कर रहा होता है कि मैं साकुराजिमा के जो हेटर्स हैं उनका रीज़न क्या है, और उसमें काफ़ी ज़्यादा सिली रीजंस लिखे थे और वो देखने के बाद उसका उसको कुछ समझ नहीं आया। और वहाँ से वो युमा के साथ पार्ट टाइम जॉब में होता है और वो वहाँ से युमा से भी यही पूछता है कि आखिर उसके हेटर्स का रीज़न क्या है। और जो यहाँ पे युमा होता है वो बोलता है कि मुझे भी नहीं पता। और तभी वहाँ पे जो उनका मैनेजर होता है वो बोलता है कि तुमसे मिलने के लिए, साकुता से बोलता है कि तुमसे मिलने के लिए एक रिपोर्टर आई है। और यहाँ पे जब साकुता जब वहाँ से जाता है कि मतलब उस रिपोर्टर से उसका ऑर्डर लेने जाता है तो फिर उससे बोलता है कि तुम यहाँ पे वापस से आ गई। और फिर वो रिपोर्टर अपना मतलब कार्ड देती है जिसमें उसका नाम लिखा होता है कि फूमिका नैंजो। और यहाँ पे वो जो रिपोर्टर है वो एडोलेसेंस सिंड्रोम के बारे में जानना चाहती थी और उसके बारे में यहाँ पे साकुता से उसका जो निशान है उसके बारे में भी देखना चाहती थी। और पर जो यहाँ पे साकुता होता है वो उसको मना कर देता है। और फिर साकुता उस रिपोर्टर से मे के बारे में पूछता है तो फिर जो रिपोर्टर होती है वो स्माइल करते हुए बोलने लग जाती है एटलीस्ट मुझे उन सब चीज़ों के बारे में पता है इन, इस मैटर में जो कि नॉर्मल पब्लिक को बिल्कुल भी नहीं पता। और यहाँ पे उसके बाद हमें सीन शिफ्ट होता है और हमें यहाँ पे साकुता को उसकी फ्रेंड के साथ दिखाया जाता है जिसका नाम है फुटाबा। और यहाँ पे वो फुटाबा को भी काफ़ी सारी चीज़ें बताता है एडोलेसेंस सिंड्रोम के बारे में, पर लेकिन वो कुछ भी बिलीव नहीं करती उसकी जितने भी बातें हैं उसमें, मतलब बोलती है कि ये सब फालतू की बातें हैं और कुछ भी नहीं। और फिर हमें साकुता को दिखाया जाता है जो कि अपने घर जा रहा होता है और यहाँ पे वो मे के बारे में सोच रहा होता है कि जब से उसने मतलब अपना शो बंद किया है तब से लोग उसको देख नहीं पा रहे हैं। और फिर वो जब अपना मतलब ब्रेड खरीद रहा होता है वहाँ पे भी अपने ब्रेड खरीदने के बाद वो अपने मे साकुराजिमा के बारे में पूछता है कि क्या वो उनको जानता है, तो फिर जो शॉपकीपर होता है वो बोलती है कि नहीं मैं नहीं जानती। और फिर जो साकुरा होता है वो बताता है कि वो मे साकुराजिमा एक चाइल्ड एक्टर है और उसने अपना एक मॉर्निंग ड्रामा के बाद एक छोटे से ब्रेक में गई है। और मतलब पर लेकिन जो यहाँ पे शॉपकीपर होती है वो बताती है कि वो उस नाम से किसी और को नहीं जानती। और उसके बाद यहाँ पे वापस से सीन शिफ्ट होता है और हमें साकुता को दिखाया जाता है जो कि घर जा रहा होता है और यहाँ पे वो सोच रहा होता है कि ये फैक्ट कि जो लोग हैं वो उसको देख नहीं पा रहे, बस यही तक सीमित नहीं रहता। फैक्ट ये भी है कि जब तक लोग उसको देख नहीं पा रहे उसका जो एग्जिस्टेंस है वो अपने आप में ही सीमित रहेगा। और तभी ये सोचने के बाद ही वो मतलब कुछ रियलाइज़ करता है और काफ़ी ज़्यादा हैरान होते हुए वापस से भागने लग जाता है, मतलब वापस से नहीं एकदम भागना चालू कर देता है। और जैसे ही वो अपने घर पहुंचता है वो देखता है कि अपने घर अपार्टमेंट के बाहर वो जो मैं है वो बैठी रहती है। और या वो फिर बोलती है कि फाइनली तुम घर आ गए। और यहाँ पे साकुता हंसते हुए बोलने लग जाता है कि क्या तुम मेरे को इतना ज़्यादा देखना चाहती थी। तो फिर जो यहाँ पे मैं होती है वो बताने लग जाती है कि हर दिन जो लोगों की संख्या है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है कि वो लोग मेरे को नहीं देख पा रहे, इसी वजह से मेरे को जो खाना है वो भी ख़रीद नहीं पा रही हूँ और काफ़ी ज़्यादा मेरे को मुश्किल हो रही है इसकी वजह से। और फिर जो यहाँ पे साकुता होता है वो उसको खाना दे देता है और यहाँ पे बोलता है कि चलो क्या कर सकते हैं अब। और उसके बाद वो हंसते हुए सोचने लग जाता है कि सिक्स अगस्त को मैं एक वाइल्ड बनी गर्ल से मिला और ऐसा कोई चांस ही नहीं है कि मैं इसके बारे में भूल जाऊँ।
नहीं, तुम्हें याद रखना ही पड़ेगा, और भली अगर तुम भूल जाओ तो फिर तुम्हें फिर भी अच्छा काम करना पड़ेगा, मेरे मेरे से भी ज़्यादा अच्छा। और इसी तरीके से ये कमाल का एपिसोड ख़त्म हो जाता है। तो गाइस कमेंट्स में बताना कि आपको ये कमाल का एपिसोड मतलब काफ़ी तगड़ा था, मेरे को तो काफ़ी मज़ा आया। तो बताना कि कमेंट्स में आपको कैसा लगा, और अगर आपको इसका नेक्स्ट एपिसोड चाहिए तो फिर भी कमेंट्स में बता देना। और हमारा जो ट्वेंटी के है वो बहुत जल्दी होने वाले हैं, नहीं शायद से ये जब वीडियो मैं जब तक डालूंगा तब तक हो चुके होंगे शायद। Anyways thanks a lot for twenty K. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। बस आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।